टाटा स्टील सिर्फ एक रीजन से बीच में भागा था, वो 10 प्लेट की न्यूज़, और उसके बाद सडनली हमें यहाँ पर क्या हो रहा है, धीरे धीरे करके गिरावट जो है वो इंटेंसिफाइड होते हुए देखने को मिल रही है। तो सर टाटा स्टील ने जैसे ही 1400 के लेवल से रिजेक्शन लिया था, उसी टाइम पर मैंने आपको बताया था कि 200 टाटा स्टील में अगर आपका लॉन्ग पोजीशन है उसको एग्जिट कर लो, क्योंकि यहाँ पर ऊपर की तरफ रेजिस्टेंस तो है ही, प्लस यहाँ पर एक कंप्यूटर का ब्रेकडाउन भी है। ठीक है, ये हो गया आपका इंप्रेशन और ये हो गया उसका ब्रेकडाउन फ्रॉम लेवल 3050, और अभी ये स्टॉक आपको 1270 के आसपास ट्रेड करता हूँ देखने को मिल रहा है। ठीक है, तो सिंपल सेटअप से काफ़ी ज़्यादा कुछ यहाँ पर आपको कुछ झेलना है नहीं, और प्लस यहाँ पर एम पैटर्न तो था ही, प्लस यहाँ पर एक राइजिंग वेज का भी इंफॉर्मेशन था। ठीक है, तो इसका भी ब्रेकडाउन आया, तो हम सब हमने ये सब कुछ यहाँ पर ऑलरेडी डिस्कस किया हुआ है। अभी तो सर डाउन साइड में जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो हमें यहाँ पर क्या करनी, नोट करनी है। सबसे पहले यहाँ पर अगर हम देखें तो एक डिमांड जो है, ठीक है, हमेशा स्टॉक में इस लेवल से बाउंस दिखाया, यहाँ पर इंजेक्शन लिया था, इसी लेवल से ब्रेकआउट आया, यहाँ पर भी एक बार शपथ लेने की कोशिश की, लेकिन जैसे ब्रेकडाउन आया तो बड़ा फायदा में टाटा स्टील के अंदर देखने को मिला। तो ये जो लेवल है 1270, 1260 का एक रेंज है, तो वो बहुत ही कुशल स्टॉक के लिए। तो अगर ये इस रेंज को गिव अप कर देता है और डाउन साइड, तो एक बार के लिए आपको जो लेवल है और डाउन साइड 1200 का लेवल देखने को मिल सकता है, और अगर 1200 का ब्रेकडाउन दे दिया तो फाइनली स्टॉक आपको 1100 तक ब्रेक होता होगा देखने को भी मिल सकता है। ये जीतने भी दोस्त है। टारगेट बता दूं, ये सारे पोजीशन टारगेट से टारगेट एक दो दिन में अचीव नहीं होंगे, इसके लिए काफ़ी ज़्यादा टाइम लगेगा। लेकिन अगर 1260 रफली अगर मान लो कि 1250 के नीचे स्टॉक ब्रेक डाउन देता है, आप यहां पर शॉर्ट चयन करके चल सकते हैं। पहला टारगेट होगा आपका अंदर डाउन साइड 1200 और सेकंड टारगेट होगा आपका 1100। इन टारगेट के लिए आप चाहें तो यहाँ पर डाउन सर मैं शॉर्ट से लिंक कर सकते हो। बाइंग जो तभी पॉसिबल है जब स्टॉक एक रिवर्सल में दिखाए और 1400 के ऊपर निकले। अगर 49 के ऊपर निकल जाता है टाटा स्टील तो हम यहां पर मान के चल सकते हैं कि वापस स्टॉक के अंदर तेजी आएगी, ग्रेसी मोमेंटम में देखने को मिलेगा और फाइनली हमारा जो ऑल टाइम हाई है 1550, 1570 का वो भी मैच होता देखने को मिलेगा और फ्रेश बावन वीक और एटीएस ही मतलब ऑल टाइम हाई भी हमें देखने को मिलेगा। लेकिन सबसे पहले 1400 का लेवल ब्रेक होना चाहिए, तो ही जाके मैं तेजी टाटा स्टील में देखने को मिलेंगी। तो दूसरे को फिर यही करते। वीडियो कॉल लगाओ तो प्लीज़ लाइक करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब जरूर देना।